नमस्ते, स्वागत है आपका technicalsarthi यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, Digital signature यूज़ करते वक्त आप किसी डॉक्यूमेंट पर ई सिग्नेचर करते हो तब वहां पर दो तीन प्रकार के एरर आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहला वैलिडिटी अननोन, दूसरा signature not verified. In errors को कैसे सॉल्व करना है, यानी एक प्रॉपर ब्लू टिक वाला वैलिड साइन आप अपने डॉक्यूमेंट पर लगाना चाहते हैं, तब आप इस video को अंत तक बिना स्किप किए देखें। और video अच्छा लगे तो video को लाइक ज़रूर करें। साथ ही ऐसे ही इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल videos देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इनवैलिड signature को वैलिड करना है और इसकी कंप्लीट प्रोसेस क्या है। चलिए दोस्तों, video को शुरू करते हैं। दोस्तों, video को शुरू करने से पहले यदि आपका इस video से संबंधित कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं आपके सभी डाउट्स का सॉल्यूशन ज़रूर प्रोवाइड कराऊंगा। कंप्यूटर की स्क्रीन पर आने के बाद हमें उस PDF फाइल को ओपन कर लेना है जिसमें हमें सिग्नेचर verify करना है, यानी कि validate करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने उस PDF फाइल को ओपन कर लिया है। यहाँ पर हमें उस पेज पर चले जाना है जिस पेज पर हमें सिग्नेचर को validate करना है, यानी कि verify करना है। किसी भी सिग्नेचर को validate करने के लिए हमें सबसे पहले उस सिग्नेचर पर क्लिक करना है। इसके बाद आप देखेंगे कि हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें सिग्नेचर प्रॉपर्टीज़ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप देखेंगे हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें शो सिग्नेचर certificate वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हम जैसे क्लिक करेंगे हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें ट्रस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ट्रस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारे सारे जो ऑप्शंस है वो क्रॉस किए हुए हैं। यहाँ पर हमें ऐड टू ट्रस्टेड सर्टिफिकेट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करते ही हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप देखोगे हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें सर्टिफाइड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने तीनों ऑप्शन विजिबल हो जाएंगे। यहाँ पर हमें इन पे भी क्लिक कर देना है, राइट वाला टिक लगा देना है सब पे। इसके बाद हमें ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें ये जो पेज ओपन हुआ था इस पे भी ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट काम, यहाँ पर आपको validate signature वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यदि आप यहाँ पर validate signature वाले ऑप्शन पर क्लिक नहीं करेंगे तो हमारे जो डॉक्यूमेंट है उस पर ई सिग्नेचर नहीं लगेंगे। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। यहाँ पर मैं आपको validate signature वाले ऑप्शन पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे हमारा जो ई सिग्नेचर है वो verify हो जाएगा, validate हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो हमारा ई सिग्नेचर है वो validate वेरीफाइड हो गया है। इसके बाद हम इस पेज को क्लोज कर देंगे। दोस्तों कुछ इसी प्रकार से आप भी अपने किसी भी PDF file पर ई सिग्नेचर को validate कर सकते हैं, उसको वैलिड बना सकते हैं। दोस्तों इस video से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल या क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। दोस्तों video अच्छा लगा तो video को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you so much for watching.